नमस्कार आदाब, न्यूज़क्लिक के daily राउंडअप में आपका स्वागत है। आइए नजर डालते हैं आज की हेडलाइंस पर। पेगासस जासूसी मामले पर संसद में पूछे गए सवाल पर लगे रोक, सचिवालय को केंद्र ने पत्र लिखकर की मांग। बनारस मॉडल का नंगा सच, मानसून आते ही मटियामेट हो गई रेत पर बनी मोदी नहर। ओलंपिक में हार के बाद हॉकी खिलाड़ी वंदना कटारिया के परिवार पर की गई जातिगत टिप्पणी। jharkhand आदिवासी बच्चों के लिए डिजिटल डिवाइड एक अभिशाप। प्राकृतिक आपदाओं की चपेट में uttarakhand का रैणी गांव चिपको आंदोलन के लिए है मशहूर। और आखिर में कोरोना अपडेट, देश में 24 घंटों में चवालीस हज़ार से ज़्यादा नए मामले, चार सौ चौंसठ मरीजों की मौत। पेगासस स्पाईवेयर विवाद के विरोध में संसद में चल रहे प्रदर्शन के बीच केंद्र सरकार ने पेगासस से जुड़े एक सवाल को अस्वीकार करने की मांग की है। इस सवाल में पत्रकारों, कार्यकर्ताओं, राजनेताओं, केंद्र मंत्रियों के फोन हैक करने के लिए सरकार ने इजरायली साइबर सुरक्षा फर्म एनएसओ ग्रुप के साथ कॉन्ट्रैक्ट किया है या नहीं, इस पर जानकारी मांगी थी। इस हफ्ते की शुरुआत में राज्यसभा सचिवालय को लिखे एक पत्र में केंद्र ने अनुरोध किया कि सीपीआई सांसद बिनॉय विश्वम द्वारा पूछे गए अन्यतम रूप से स्वीकृत प्रश्न की अनुमति दी जाए, क्योंकि सुप्रीम कोर्ट ने दायर जनहित याचिकाओं के बाद पेगासस का मुद्दा अदालत में विचाराधीन है। राज्यों की परिषद के प्रक्रिया और आचरण के नियमों नियम सैंतालीस का हवाला देते हुए केंद्र ने राज्यसभा सचिवालय से कहा कि एक स्वीकृत प्रश्न उस मामले पर जानकारी नहीं मांगेगा जिसकी भारत के किसी भी हिस्से में अधिकार क्षेत्र वाली अदालत में सुनवाई चल रही है। बिनॉय के सवाल का जवाब देने के लिए राज्यसभा में 12 अगस्त की तारीख तय की गई है। हिंदुस्तान टाइम्स के मुताबिक सीपीआई सांसद ने कहा कि मुझे अनौपचारिक रूप से सूचित किया गया है कि मेरे सवालों को अस्वीकार कर दिया गया था, लेकिन मुझे अभी तक औपचारिक जानकारी नहीं मिली है। सरकार राज्यसभा के नियमों का दुरुपयोग कर रही है और सच्चाई पर एक अलग रुख अपना रही है। उन्हें पेगासस के मुद्दे पर सवालों का सामना करना होगा। अखबार ने अपनी रिपोर्ट में कहा कि विश्वम ने अपने अन्यतम रूप से स्वीकृत प्रश्न में विदेशी विदेश मंत्री से विदेशी कंपनियों के साथ सरकार ने कितने एमओयू साइन किए हैं, इसकी जानकारी मांगी है। साथ ही क्या विदेश कंपनियों के साथ इनमें से कोई एमओयू साइबर सुरक्षा के जरिए आतंकवादी गतिविधियों को रोकने के लिए किया गया है, ये भी पूछा है। उत्तर प्रदेश के वाराणसी शहर में फुफकार मारती ganga ने प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के विकास के मॉडल को मटियामेट कर दिया है। मणिकर्णिका घाट के सामने सरकारी मशीनरी से ganga की जलाधारा को नाथने की कोशिश की तो उफनाई ganga ने उनके किए धरे पर पानी फेर दिया। नतीजा, मणिकर्णिका घाट के सामने नदी में बनाया गया चबूतरा पानी में डूब गया है।
ganga में पानी के वेग ने जो पैगाम दिया है, उससे रेत में बनाई गई मोदी नहर मिट्टी में मिल गई है। नदी वैज्ञानिकों ने यहाँ रेत में नहर के नहर के बनने से पहले ही आशंका जता दी थी कि बाढ़ आते ही एक हज़ार एक सौ पचानवे लाख रुपए पानी में डूब जाएँगे और आशंका सच साबित हुई। अब रेत की नहर उल्टी दिशा में बह रही है। बनारस में ganga दक्षिण से उत्तर दिशा में बहती है, तब मोदी नहर उत्तर से दक्षिण की ओर बहने लगती है। इसी का नतीजा है कि ganga में खतरनाक भंवरों का उठना। इन भंवरों ने करीब 22 फीट के दायरे में पानी का ऐसा वेग पैदा किया है कि उसके करंट में अगर कोई फंस गया तो जान बचाना भी मुश्किल होगा। बनारस के राजघाट पर सैकड़ों लोगों को नदी में डूबने से बचाने के लिए गोताखोर दुर्गा माझी कहते हैं कि बालू में खोदी गई मोदी नहर के चलते ganga में बन रही जानलेवा भंवरों के बीच नौका चलाने में हमारे पसीने छूट रहे हैं। हमें अब नदी के कोलाहल भरे करंट के शांत होने का इंतज़ार है। उसके बाद का सीन क्या होगा ये बता पाना अभी मुश्किल है। इतना तो तय है कि ganga मोदी नहर को पूरी तरह पाट देगी। बचे कुचे बालू के टीले भी नदी में पूरी तरह समा जाएँगे। बनारस के ललिता घाट, जलासेन घाट, मीर घाट और मणिकर्णिका घाट के सामने ganga को बांधकर नदी के चंद्रकार स्वरूप को बदसूरत बना दिया गया है। ganga को नाथने के मकसद से रेत से भरी लाखों बोरियाँ डालकर नदी को पाटा गया था। उसका दुष्परिणाम अब सामने आने लगा है। ganga में पहली बार पैदा हुई काई के बाद नदी के उल्टे प्रवाह के चलते नहर वाले स्थान पर बन रहे बेहद खतरनाक भंवरों ने नदी के तट पर रहने वाले लोगों की नींद उड़ा दी है। नदी विज्ञानी आईआईटी बीएचयू के प्रोफेसर विशंभरनाथ मिश्र ने ganga में उठ रही जानलेवा भंवरों का वीडियो जारी करते हुए बनारस के लोगों से सतर्क रहने की अपील की है। मिश्र ने अपने ट्विटर हैंडल पर लिखा है, नए वैज्ञानिकों द्वारा रेत में बनाई गई नहर मौत का कुआँ बन गई है। उल्टे प्रवाह के चलते नदी में प्राणघातक भंवरे बन रही हैं। ganga घाट के समांतर पाँच दशमलव तीन शून्य किलोमीटर लंबी नहर बनाते समय दावा किया गया था कि घाटों पर पानी का दबाव कम हो जाएगा, लेकिन नदी ने बता दिया कि बनारस की ganga में पाँच सितारा संस्कृति नहीं चलेगी। मोदी नहर के मटियामेट होने के बाद नदी में उठने वाली भंवरें बेहद खतरनाक हैं। ये भंवरें अब हादसे का सबब बन सकती हैं। टोक्यो ओलंपिक में बुधवार को भारत के अर्जेंटीना से हार जाने के कुछ ही घंटों बाद तथाकथित ऊँची जाति के दो लोगों ने हरिद्वार के एक गाँव में रहने वाली हॉकी खिलाड़ी वंदना कटारिया के परिवार को गाली देने के लिए जातिगत टिप्पणियों का प्रयोग किया। टाइम्स ऑफ इंडिया की रिपोर्ट के अनुसार कटियारिया कटारिया के परिवार ने कहा कि दोनों व्यक्तियों ने कहा कि भारत मैच हार गया क्योंकि वहाँ टीम में बहुत अधिक dalit खिलाड़ी थे।
मैच के ठीक बाद परिवार ने रोशनाबाद गाँव स्थित अपने घर के बाहर पटाखों की आवाज़ सुनी। कटारिया के भाई शेखर ने कहा कि जब हम बाहर गए, हमने अपने गाँव के लोगों को हमारे घर के बाहर नाचते हुए देखा। हम उन्हें जानते हैं और वे ऊँची जाति के हैं। आइए सुनते हैं इस पूरे मसले पर वरिष्ठ पत्रकार bhasha singh का क्या कहना है।
पुरुष हॉकी टीम ने olympics में पुरस्कार जीता, लेकिन जाति किस तरह से हमारे समाज में गहरे तक बैठी हुई है कि वह खेल को भी खेल नहीं रहने देती। इसका जो सबसे दुखद उदाहरण खेल जगत में दिखाई दिया, वह दिखाई दिया जब olympics में महिला हॉकी टीम शुरुआती समय में हारी। उस समय कुछ दक्षिणपंथी लोग हरिद्वार में एक जो स्टार प्लेयर हैं वंदना कटारिया, उनके घर के पास पहुँचे। बहुत अभद्र भाषा में उन पर हमला किया गया और कहा गया क्योंकि वह dalit हैं और इस बार महिला और पुरुष हॉकी टीम में dalit खिलाड़ियों को जगह मिली है, इसलिए वे हार गई टीम। ये जो पूरी की पूरी मानसिकता है जाति की, यह कितनी गहरी और कितनी घिनौनी है, यह घटना इससे साफ करती है कि आज की तारीख में जब बेटियाँ जीत रही हैं, उस समय भी जाति के आधार पर उन्हें कैसे निशाने पे लिया जाता है। अक्सर हमने देखा है कि बहुत से लोग यह बोलते हैं कि जाति की बात हर जगह नहीं करनी चाहिए और राजनीति की बात हर जगह नहीं करनी चाहिए। आज इस खोज खबर कार्यक्रम में हम बताएँगे कि जो लोग ये कहते हैं उनके दिमाग के अंदर सबसे ज्यादा जाति की गंदगी भरी रहती है और वह कोट अनकोट राजनीति, क्योंकि मेरे हिसाब से राजनीति करना बुरा नहीं है, लेकिन उनके हिसाब से उनकी जो राजनीति है वह कितनी गंदगी फैलाती है, इसका उदाहरण बहुत जरूरी है चिन्हित करना, सामने लाना और उस पर चर्चा होना।
महामारी की वजह से बच्चों की पढ़ाई पर काफ़ी गहरा असर पड़ा है। स्कूल ना जाकर बच्चे अपनी पढ़ाई मोबाइल फ़ोन और लैपटॉप पर करने को मजबूर हैं। मगर jharkhand के आदिवासियों के लिए महामारी में पैदा हुआ यह संकट और गहरा गया है, क्योंकि गरीब आदिवासी लैपटॉप या मोबाइल अफोर्ड कर पाने में असमर्थ हैं, जिसकी वजह से पैदा हुआ डिजिटल डिवाइड उनके बच्चों के भविष्य के लिए खतरनाक होता जा रहा है। हालाँकि पूर्व केंद्रीय शिक्षा मंत्री प्रकाश जावड़ेकर ने संसद में पिछले साल ये बयान तो दिया था कि देश के किसी भी बच्चे की पढ़ाई में कोई बाधा नहीं आएगी, मगर jharkhand के आदिवासी इलाकों को देखें तो उनके दावे खोखले नज़र आते हैं। NewsClick ने jharkhand के आदिवासी इलाकों का दौरा कर वहां की शिक्षा व्यवस्था की पड़ताल करने की कोशिश की है। आप ये पूरी रिपोर्ट हमारी वेबसाइट पर पढ़ सकते हैं।
jharkhand के चमोली ज़िले के जिस रैनी गांव से विश्व प्रसिद्ध चिपको आंदोलन की शुरुआत हुई थी, वह गांव आज सर्वाधिक प्राकृतिक आपदाओं की चपेट में है। पर्यावरण विशेषज्ञों की एक टीम ने इस गांव का दौरा किया और पाया कि इस गांव के लोगों को यदि बचाना है तो उन्हें वहां से स्थानांतरित करना होगा। अब तक आ चुके दर्जनों भूस्खलन और अचानक आने वाली बाढ़ से गांव स्थानीय निवासियों के लिए खतरनाक बन चुका है। पर्यावरण पर कार्यरत क्लाइमेट ट्रेंड्स की एक रिपोर्ट के अनुसार चिपको आंदोलन का नेतृत्व करने वाली गौरा देवी की प्रतिमा को हाल ही में रैनी गांव से हटाकर सुरक्षित स्थान पर पहुंचाया गया है। यह घटना हमारे ऊपर मंडरा रहे जलवायु खतरे को इंगित करती है। रैनी गांव समुद्र तल से सैंतीस सौ मीटर की ऊंचाई पर ऋषि ganga नदी के ढलान पर स्थित है। यहीं से 1973 विश्व प्रसिद्ध चिपको आंदोलन की शुरुआत हुई थी। राष्ट्रीय वन संरक्षण कानून भी इसी आंदोलन के बाद पारित हुआ था। अलकनंदा नदी पर हिमस्खलन एवं एक ग्लेशियर से टूटने के बाद विगत सात फरवरी को रैनी गांव में अचानक भारी बाढ़ आ गई थी। इससे क्षेत्र में भारी तबाही मची थी, लेकिन यहाँ सिलसिला यहीं थमा नहीं। चौदह जून को फिर क्षेत्र में अचानक बाढ़ आ गई। कई घरों को नुकसान पहुंचा, जिससे ग्रामीणों में दहशत फैल गई। रैनी गांव के नीचे जोशीमठ मलारी मार्ग का एक बड़ा हिस्सा धंस गया, जिससे चमोली जिले के एक दर्जन से अधिक गांवों से संपर्क टूट गया। प्राकृतिक आपदाओं से जूझ रहे रैनी गांव के लोगों के लोगों ने वहां से स्थानांतरित किए जाने की मांग की है। इसके बाद uttarakhand सरकार के भू भूगर्भ वैज्ञानिकों की एक टीम ने भी स्थिति का आकलन किया और रिपोर्ट सरकार को सौंपी। राज्य के आपदा प्रबंधन अधिकारी नंद किशोर जोशी के अनुसार रैनी गांव के निचले हिस्से में पचपन परिवार रहते हैं, लेकिन वह जगह अब इंसानों के रहने लायक नहीं है। इन्हें सुभाई गांव में बसाने का फैसला लिया गया है। केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्रालय द्वारा आज शुक्रवार 6 अगस्त को जारी आंकड़ों के अनुसार देश में देश में 24 घंटों में कोरोना के चवालीस हज़ार से ज़्यादा नए मामले सामने आए हैं और चार सौ चौंसठ मरीजों की मौत हुई है। देश के तीन राज्यों में कोरोना के लगा कोरोना से लगातार कई लोग अपनी जान गंवा रहे हैं, जिनमें महाराष्ट्र पहले नंबर पर है। महाराष्ट्र में 24 घंटों में 120 मरीजों की मौत हुई, वहीं केरल में 117 मरीजों की मौत हुई और उड़ीसा में अड़सठ मरीजों की मौत हुई। साथ ही इसी दौरान देश भर में कोरोना से पीड़ित इकतालीस हज़ार छियानवे मरीजों को ठीक किया गया है और एक्टिव मामलों में तीन हज़ार तिरासी मामलों की बढ़ोतरी हुई है। देश में कोरोना के मामलों की संख्या बढ़कर तीन करोड़ अठारह लाख से ज़्यादा हो गई है, जिनमें से अब तक चार लाख छब्बीस हज़ार से ज़्यादा लोगों की मौत हो चुकी है। देश में कोरोना से पीड़ित सत्तानवे दशमलव तीन छः फीसदी यानी करीब तीन करोड़ मरीजों को ठीक किया जा चुका है और देश में एक्टिव मामलों की संख्या बढ़कर एक दशमलव तीन शून्य फीसदी यानी लगभग चार लाख चौदह हज़ार हो गई है।
स्वास्थ्य मंत्रालय की ताज़ा जानकारी के अनुसार देश में कोरोना वैक्सीन की करीब साढ़े उनचास करोड़ डोज दी जा चुकी हैं, जिनमें से करीब अट्ठावन लाख वैक्सीन की डोज पिछले 24 घंटों में दी गई है। न्यूज़क्लिक के डेली राउंडअप में आज बस इतना ही। हमारी खबरों को और विस्तार से पढ़ने के लिए आप हमारी वेबसाइट पर जा सकते हैं। हमें फेसबुक, इंस्टाग्राम और ट्विटर पर फॉलो करें और साथ ही यूट्यूब पर सब्सक्राइब करें। न्यूज़क्लिक देखने के लिए शुक्रिया।